मनुष्य के जीवन में और उसके सामाजिक जीवन में जो अनएक संकल्प होते हैं उन संकल्पों की सिद्धी होते के समय जो समाधान प्राप्त होता है वह समाधान कल हमने पूरी तरह प्राप्त किया मुझे याद आ रहे थी हमारे अनेक कारसेवकों की और उनके भी पूर्व जिन लोगों ने आत्मिलिदान इस दिव्यकारी के लिए किया था उन सब की और मुझे अंतक्रण में पुनपुना भाव उमड़ करके आ रहे थे कि मुधी जी के प्रयासों के कारण आज उसके उपर कलशारोपन हो रहा है उसका कार्य पूर्ण हो रहा है काम बहुत लोगों ने किया लेकिन आखिर इन सब लोगों की एकत्रित शक्ति ने मुधी जी को खड़ा कर दिया और इसलिए उनका जो भी वर्णन किया जाए वो मुझे कमही लगता है मैंने केवल भावकता में उनको राजर्शी नहीं कहा उस प्रकार का उनका जीवन मैं देख रहा हूँ कल समय अलप था इसलिए मैं पुरा बोल भी नहीं पहुत लेकिन इन 11 दिनों में उन्होंने भगवाई श्री राम के मंतर का बहुत जब किया है मंतर हम नहीं भीजा था लेकिन वो लगातार अखंड जब भी खाली थे उस मंतर का जब कर रहे थे यह मैंने स्वयम अवलोकन किया है तो इस प्रकार अपने को अपनी वानी से अपने मन से और अपने कर्म से अपने सनुसर्ग से साधने वाला कोई एक राष्टनायक हम लोगों को प्राप्त हो जाए यह देश का सोभाग्य है और इसी प्रकार हमारा देश आगे प्रगती करता जाएगा और हम लोग विश्व का मंगल करने के लिए अपने को निश्टित रूप से स्रसक्त बनाएंगे ऐसा मेरा विश्वास है देखो जब मैंने मैं तो समझता नहीं था कि उनके मुख में मुझे पिलाना है मैं तो चरणामृत के रूप में उनको तीर्ट देने के लिए ही उनके कहने से लाया था एक बात और बता देता हूँ बास्तों में जो सोचा गया था वो जल में शहद और निवु के दो बूंदे डाल करके और उनको पिलाने की बात हमने सोची थी जो कि हम लोगों को प्राया जिसका भी उकोशन पूरा करना होता है हम लोग करते हैं लेकिन उन्होंने कल मुझे अलग से आते आते अलग से मुझे कहा कि आप मुझे और कुछ मत पिलाईए भगवाय श्री नाम का चरणा मुझे पिलाईए इसलिए समय पर हम लोगों को सब बदलना पड़ा और वो जब अचा वो भी मैं जैसा तीर्थ दिया जाता है मंदिर में वैसे उनको देने वारा था लेकिन उन्हें धीरे से कहा पिलाओना तो एक दम आपको सची बात बतात हो मेरे में मता का आवाद सले जागरूत हो गया मैं उनकी माताजी को बहुत ची तरह जानता रहा हूं मेरे अन्तकर में उस अमय मात्र तो भाव था और मुझे इसा लगा था कि मेरे एक अच्छे लाल यो देश की होना है उनको मैं पिला रहा हूं उनका उप्वास मूना कर झाल